ओम श्यान्ति पाच नवंबर दोहचार तेज के अव्यक्त बापदादा के महावाख्य रिवाइस कोर्स 10 मार्च 1996 सार करनहार और करावनहार की स्मृति से करमातित स्थिति का अनभव आज कल्यान कारी बाप अपने साथी कल्यान कारी बच्चों को देख रही है सभी बच्चे बहुत ही लगन से, प्यार से, विश्य कल्यान का कार्य करनी में लगी हुई है ऐसे साथियों को देख बाप दादा सदा वाह साथी बच्चे वाह यह गीत गाते रहती है आप सभी भी वाह वाह के गीत गाते रहते हो ना आज पाप दादा ने चारो और के सेवा की गती देखी साथ में स्वै पुरुशार्थ की भी गती को देखा तो सेवा और स्वै पुरुशार्थ दोनों के गती में क्या देखा होगा आप चानते हो सेवा की गती तीवर है वा स्वेपुरुशार्थ की गती तीवर है क्या है दोनों का बैलन्स है नहीं है तो विश्यू परिवर्तन की आत्माओं को वा प्रकृति को ब्लैसिंग का मिलेगी क्योंकि बैलन्स से जो आप सभी को ब्लैसिंग मिली है वह औरों को मिलेगी तो अंतर क्यों? कहलाते क्या हो कर्म योगी वा सिर्फ योगी? कर्म योगी हो ना तो पक्का है? तो सेवा भी कर्म है ना? कर्म में आते हो, बोलते हो वा दृष्टी देते हो, कोर्स कराते हो, म्यूजियम समझाते हो, यह सब स्रेष्ट कर्म अर्थार्थ सेवा है. तो कर्म योगी अर्थार्थ कर्म के समय भी योग का बैलेंस, लेकिन आप खुद ही कह रही हो कि बैलेंस कम हो जाता है, इसका कारण क्या? अच्छी तरह से जानते भी हो, नई बात नहीं है, बहुत पुरानी बात है बाप दादा ने देखा कि सेवा वा कर्म और स्वे पुरुशार्थ अर्थार्थ योग युग्त, तो दोनों का बैलेंस रखने के लिए विशेश एकी शब्द याद रखो, वह कौन सा? बाप करावन हार है, और मैं आत्मा, मैं फलानी नहीं, आत्मा करन हार हूँ, तो करन करावन हार, यह एक शब्द आपका बैलेंस बहुत सहज बनाएगा स्वे पुरुशार्थ का बैलेंस या गती कभी भी कम होती है, उसका कारण क्या? करन हार के बजाए मैं ही करने वाली या वाला हूँ, करन हार के बजाए अपने को करावन हार समझ लेती हूँ, मैं कर रहा हूँ, जो भी जिस प्रकार की भी माया आती है, उसका गेट कौन सा है? माया का सबसे अच्छा सहज गेट जानते तो हो ही मैं, तो यह गेट अभी पूरा बंद नहीं किया है, ऐसा बंद करते हो जो माया सहज ही खोल लेती है और आ जाती है, अगर करन हार हूँ, तो कराने वाला अवश्य याद आएगा, कर रही हूँ, कर रहा हूँ, लेकिन करान वाला बाप है, बिना करावन हार के करन हार बन नहीं सकती, डबल रूप से करावन हार की स्मृति चाहिए, एक तो बाप करावन हार है, और दूसरा मैं आत्मा भी इन करमिंद्रियों द्वारा कर्म कराने वाली हूँ, इससे क्या होगा, कि कर्म करते भी कर्म के अच्छे या बुरे प्रभाव में नहीं आएंगे इसको कहते हैं कर्मातीत अवस्था आप सब का लक्ष क्या है कर्मातीत बनना है न या थोड़ा थोड़ा करम बंदन रहा तो कोई हर्चा नहीं रहना चहीं या नहीं रहना चहीं कर्मातीत बनना है बाप से प्यार की निशानी है कर्मातीत बनना तो करावन हार होकर कर्म कराओ कर्मेंद्रिया आप से नहीं करावे लेकिन आप कर्मेंद्रियों से कराओ बिल्कुल अपने को न्यारा समझ कर्म कराना यह कॉंसेसनेस इमर्ज रूप में हो मर्ज रूप में नहीं, मर्ज रूप में कभी करावनहार के बजाए करमिंद्रियों के, अर्थार्त मन के, बुद्धी के, संसकार के वश हो जाती है कारण करावनहार आत्मा हूँ, मालिक हूँ, विशेश आत्मा, मास्ट्र सरव शक्तिवान आत्मा हूँ यह स्मृति मालिक पन की स्मृति दिलाती है नहीं तो कभी मन आपको चलाता और कभी आप मन को चलाती इसलिए सदा नैचुरल मन मना भव की स्थीती नहीं रहती मैं अलग हूँ बिलकुल और सिर्फ अलग नहीं लेकिन मालिक हूँ बाप को याद करने से मैं बालक हूँ और मैं आत्मा कराने वाली हूँ तो मालिक हूँ अभी यह अभ्यास अटेंशन में कम है सेवा में बहुत अच्छा लगी हुई हो लेकिन लक्ष ग्या है सेवाधारी बनने का वाकरमातीत बनने का की दोनों साथ साथ बनेंगे यह अभ्यास पक्का है अभी थोड़े समय के लिए यह अभ्यास कर सकते हो अलग हो सकते हो या ऐसे अटेच हो गए जो डिटेच होने में टाइम चाहिए कितने टाइम में अलग हो सकते हो पांच मिनद चाहिए एक मिनद चाहिए वा एक सेकिन चाहिए एक सेकिन में हो सकते हो, पांडव एक सेकिन में एकदम अलग हो सकते हो, आत्मा अलग मालिक और करमेंद्रिया करमचारी अलग, यह अभ्यास जग जाओ तब होना चाहिए। अच्छा अभी अभी एक सेकंड में न्यारे और बाप के प्यारे बन जाओ पारफुल अभ्यास करो बस मैं हूँ ही न्यारी यह करमिंद्रिया हमारी साथी हैं कर्म की साथी हैं लेकिन मैं न्यारा और प्यारा हूँ अभी एक सेकंड में अभ्यास दोराओ ड्रिल सहज लगता है कि मुश्किल है सहज है तो सारे दिन में कर्म के समय यह स्मृति इमर्ज करो तो कर्माती स्थीती का अनभव सहज करेंगे क्योंकि सेवा वा कर्म को छोड़ सकते हो छोड़ेंगे क्या? करना ही है तपश्या में बैठना यह भी तो कर्म है तो बिना कर्म के वा बिना सेवा के तो रह नहीं सकते हो और रहना भी नहीं है क्योंकि समय कम है और सेवा अभी भी बहुत है सेवा के रूप रेखा बदली है लेकिन अभी भी कई आत्माओं का उलाना रहा हुआ है इसलिए सेवा और स्वैपुरुशार्थ दोनों का बैलेंस रखो ऐसे नहीं कि सेवा में बहुत बीजी थे ना इसलिए स्वैपुरुशार्थ कम हो गया नहीं और ही सेवा में स्वैपुरुशार्थ का अटेंशन ज्यादा चाही क्योंकि माया को आने के मार्जिन सेवा में बहुत प्रकार से होती है नाम सेवा लेकिन होता है स्वार्थ अपने को आगे बढ़ाना है लेकिन बढ़ाते हुए बैलन्स को नहीं भूलना है क्योंकि सेवा में ही स्वभाव संबंद का विस्तार होता है और माया चांस भी लेती है थोड़ा सा बैलेंस कम हुआ और माया नया नया रूप धारन कर लेती है पुराने रूप में नहीं आएगी नई नई रूप में नई नई प्रिस्थिती के रूप में संपर्क के रूप में आती है तो अलग में सेवा को छोड़ कर अगर बाप दादा बिठा दे, एक मास बिठाए, पंदरा दिन बिठाए, तो करमातीत हो जाएंगे, एक मास दे, बस कुछ नहीं करो, बैठे रहो, तपश्या करो, खाना भी एक बार बनाओ बस, फिर करमातीत बन जाएंगे, नहीं बनेंगे अगर बैलेंस का अभ्यास नहीं है, तो कितना भी एक मास क्या, दो मास भी बैठ जाओ, लेकिन मन नहीं बैठेगा, तन बैठ जाएगा, और बिठाना है मन को, ना कि सिर्फ तन को, तन के साथ मन को भी बिठाना है, बैठ जाए बस, बाप और मैं दूसरा ना कोई तो एक मास ऐसी तपश्या कर सकते हो या सेवा याद आएगी बाप दादावा ड्रामा दिखाता रहता है कि दिन प्रति दिन सेवा बढ़नी ही है तो बैट कैसे जाएंगे जो एक साल पहले आपकी सेवा थी और इस साल जो सेवा की वह बढ़ी है या कम हुई है बढ़ गई है ना ना चाते भी सेवा के बंदन में बंदे हुई हो लेकिन बैलेंस से सेवा का बंदन बंदन नहीं संबंध होगा जैसे लोकिक संबंध में समझते हो कि एक है कर्म बंधन और एक है सेवा का संबंध तो बंधन का अनभव नहीं होगा, सेवा का स्वेट संबंध है तो क्या अटेंशन देंगे? सेवा और स्वेपुर्शार्ट का बैलेंस सेवा के अती में नहीं जाओ, बस मेरे को ही करनी है, मैं ही कर सकती हूँ, नहीं कराने वाला करा रहा है, मैं निमित करनहार हूँ, तो जिम्मेवारी होते भी थकावट कम होगी कई बच्चे कहते हैं बहुत सेवा की है न, तो ठक गई है, माथा भारी हो गया है, तो माथा भारी नहीं होगा, और ही करावनहार बाप बहुत अच्छा मसाज करेगा और माथा और ही फ्रेश हो जाएगा, ठकावट नहीं होगी, एनर्जी एक्स्ट्रा आईगी, जब साइन्स की दवायों से शरीर में एनर्जी आ सकती है, तो क्या बाप की याद से आत्मा में एनर्जी नहीं आ सकती और आत्मा में अनर्जी आई तो शरीर में प्रभाव ओटोमेटिकली पड़ता है अनुभवी भी हो, कभी कभी तो अनुभव होता है फिर चलते चलते लाइन बदली हो जाती है और पता नहीं पड़ता है जब कोई उदासी थकावट या माथा भारी होता है न फिर होश आता है क्या हुआ, क्यों हुआ, लेकिन सिर्फ एक शब्द करनहार और करावनहार याद करो मुश्किल है या सहज है, बोलो हाँ जी, अच्छा, अभी नो लाख प्रजा बनाई है विदेश में कितने बनी है, नो लाक बनी है, और भारत में बनी है, नहीं बनी है तो आप ही समापती के कांटे को आगे नहीं बढ़ने देते बैलन्स रखो, डाइमंड जुबली है न, तो खूब सेवा करो लेकिन बैलेंस रख कर सेवा करो तो प्रजा जल्दी बनेगी टाइम नहीं लगेगा प्रकर्ती भी बहुत ठक गई है आत्माई भी निराश हो गई है और जब निराश होते हैं तो किसको याद करते हैं? भगवान, बाप को याद करते हैं लेकिन उसका पूरा परिच्चे ना होने के कारण आप देवी देवताओं को ज़्यादा याद करते हैं तो निराश आत्माई की पुकार आपको सुनने में नहीं आती आती है कि अपने में ही मस्त हो मर्सिफुल हो ना बाप को भी क्या कहते हैं? मर्सिफुल और सब धर्म वाले मर्सी जरूर मांगते हैं सुख नहीं मांगेंगे लेकिन मर्सी सबको चाही तो कौन देने वाला है आप देने वाले होना या लेने वाले हो लेकर देने वाले दाता के बच्ची होना तो अपने भाई बहनों के उपर रहम दिल बनो और रहम दिल बन सेवा करेंगे तो उसमें निमित भाव सेते ही होगा किसी बरबी चाहे कितना भी बुरा हो लेकिन अगर आपको उस आत्मा के प्रती रहम है तो आपको उसके प्रती कभी भी घ्रना या इर्शा या क्रोध की भावना नहीं आएगी रहम की भावना सहज निमित भाव इमर्श कर देती है मतलब का रहम नहीं सच्चा रहम मतलब का रहम भी होता है किसी आत्मा के प्रती अंदर लगाव होता है और समझते हैं रहम पड़ रहा है तो वह हुआ मतलब का रहम सच्चा रहम नहीं सच्चे रहम में कोई लगाव नहीं, कोई देह भान नहीं, आत्मा आत्मा पर रहम कर रही है, देह अभिमान वा देह के किसी भी आकर्षन का नाम निशान नहीं, कोई का लगाव बोडी से होता है, और कोई का लगाव गुणों से, विशेश्टा से भी होता है, लेकिन विशेशता वा गुण देने वाला कुन आत्मा तो फिर भी कितने भी बड़ी हो लेकिन बाप से लेवता है अपना नहीं है बाप ने दिया है तो क्यों नहीं डारेक्ट दाता से लो इसले कहा कि स्वार्थ का रहम नहीं कई बच्चे ऐसे नाश नकरे दिखाती है होगा स्वार्थ और कहेंगे मुझे रहम पड़ता है और कुछ भी नहीं है सिर्फ रहम है लेकिन चेक करो नहीं स्वार्थ रहम है लगाव मुक्त रहम है कोई अल्पकाल की प्राप्ति के कारण तो रहम नहीं है फिर कहेंगे बहुत अच्ची है ना बहुत अच्चा है ना इसलिए थोड़ा थोड़े के चुटी नहीं है अगर करमातीत बनना है तो यह सभी रुकावटे हैं जो बोडी कॉंसेस में ले आती है अच्चा है लेकिन बनाने वाला कौन अच्चाई भले धारण करो लेकिन अच्चाई में प्रभावित नहीं हो न्यारे और बाप के प्यारे जो ब्याबाप के प्यारे हैं वह सदा सेफ हैं समझा अगर सेवा को बढ़ाते हो और बढ़ाना ही है तो स्थापना को भी नजदीक लाना है या नहीं, कौन लाएगा, बाप लाएगा, सभी लाएंगी, साथी है न, अकेला बाप भी कुछ कर नहीं सकता, सिवाए आप साथी बच्चों के, देखो, बाप को अगर संचाना भी है, तो भी शरीर का साथ लेना पड़ता है, बिना शरीर के साथ के बोल सकता है, चाहें पुरानी गाड़ी हो, चाहें अच्ची हो, लेकिन आधार तो लेना पड़ता है, बिना आधार के कर नहीं सकता, ब्रमा बाप का साथ लिया न, तबी तो आप ब्रह्मन बनी ब्रह्मा कुमार कहते हो शिव कुमार नहीं कहते हो क्योंकि निराकार बाप को भी साकार का आधार लेना ही है जैसे साकार ब्रह्मा का आधार लिया अभी भी ब्रह्मा के अव्यक्त फरिष्टे के रूप में आधार लेने के बिना आपकी पालना नहीं क कर सकती हैं चाहें साकार में लिया चाहें आकार रूप में लिया लेकिन आत्मा का आधार साथ लेना ही पड़ता है वैसे तो आलमाईटी अथोरिटी है जब जादुगर विनाशी खेल सैकिन में दिखा सकती है तो क्या आलमाईटी अथोरिटी जो चाहिए वेह नहीं कर सकता है, कर सकता है, अभी अभी मिनाश को ला सकता है, अकेला ला सकता है, अकेला नहीं कर सकता, चाहिए आलमाइटी अथोरिटी भी है, लेकिन आप साथियों के संबन में बंदा हुआ है, तो बाप का आप से कितना प्यार है, चाहिए कर सकता है लेकिन करता नहीं जादू की लकडी नहीं गुमा सकता है क्या लेकिन बाप कहती हैं कि राज्य अधिकारी कौन बनेगा बाप बनेगा क्या आप बनेगे स्थापना तो कर ली विनाश भी कर ली लेकिन राज्य कौन करेगा बिना आपके काम चलेगा इसलिए बाप को और आप सभी को करमातीत बनाना ही है बनना ही है ना कि बाप जबरदस्ती बनाई बाप को बनाना है और आप सब को बनना ही है यह है स्वीट ड्रामा ड्रामा अच्छा लगता है ना कि कभी कभी तंग हो जाते हो यह क्या बना, यह बदलना चाहिए सोचते हूँ, बाप भी कहते हैं बना बनाया ड्रामा है, यह बदल नहीं सकता, रीपीट होना है, लेकिन बदल नहीं सकता, ड्रामा में इस आपके अंतिम जनम को पावर्स हैं, है ड्रामा, लेकिन ड्रामा में इस स्रेश्ट ब्रामन जनम म बहुत ही पावर्स मिली हुई है बापने विल किया है इसलिए विल पावर है तो कौन सा शब्द याद रखेंगे करन करावन हार पका या प्लेन में जाते जाते भूल जाएंगे भूलना नहीं अभी फिर से अपने को शरीर के बंदन से न्यारा करमातीत स्टेज कर्म करा रहे हैं लेकिन न्यारा देख रहे हैं बात कर रहे हैं लेकिन न्यारा मालिक और बाप द्वारा निमित आत्मा हूं इस स्मृति में फिर से मन और बुद्धी को स्थित करो ड्रिल अच्छा चारो और के सदा सेवा के उमंग उच्साह में रहने वाले सेवाधारी आत्माई, सदा स्वेप पुरुशार्थ और सेवा दोनों का बैलेंस रखने वाली ब्लिस्पुल आत्माई, सदा निह स्वार्थ रहम दिल बन, सर्व आत्माओं प्रती सच्चा रहम करने वाली आत्माई सदा सेकिन में अपने को कर्म बंधन वा अनेक रोयल बंधनों से मुक्त करने वाले तेवर पूरुशार्थी आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद प्यार और नमस्ते जी वर्दान, आज्या कारीबन, बाप की मदद वा दुआउं का अनभव करने वाले सफलता मूरत भव विस्तार, बाप की आज्या है मुझ एक को याद करो एक बाप ही संसार है, इसलिए दिल में सिवाए बाप के और कुछ भी समाया हुआ ना हो एक मत, एक बल, एक भरोसा, जहां एक है, वहां हर कारीय में सफलता है उनके लिए कोई भी प्रिस्थिती को पार करना सहज है आज्या पालन करने वाली बच्चों को बाप की दुआई मिलती है, इसलिए मुश्किल भी सहज हो जाता है स्लोगन, नए ब्रामन जीवन की स्मृति में रहो, तो कोई भी पुराना संसकार इमर्ज नहीं हो सकता अच्छा, ओम शांती